नमस्कार किसान भाइयों, देख सकते हैं ये वही आलू है जो बारिश से बर्बाद हुआ था। जी हाँ किसान भाइयों, इसी चैनल पे कुछ दिन पहले हमने लाइव रिकॉर्डिंग आप लोग को दिखाया था यही आलू के बारे में कि बर्बाद हो गया था। उस समय कैसा स्थिति था कि आप लोग को मैं बताया था ये आलू हो नहीं पाएगा, लेकिन आज इसका स्थिति देखिए, ये बारिश से बर्बाद हो गया था। आज मैं इसको हाथ से हटाकर भी दिखाऊँगा, अभी भी थोड़ा थोड़ा इसमें लग रहा है कि किस तरीके से बारिश हुआ था, लेकिन आज ये आलू कितना अच्छा है आप देख सकते हैं। आज ये किसान बिल्कुल खुश है। उस समय तो ऐसी स्थिति हो गई थी इस आलू का कि लग रहा था ये नहीं होगा, लेकिन आज बारिश से इसमें इसका जो रिकॉर्डिंग था पहले वाले वो हम आपको दिखाए थे। तो ये आलू 30 से 35 दिन का हो चुका है और देख सकते हैं कितना रिकॉर्ड तोड़ आलू अभी हो गया है। और इसमें क्या क्या डाला है इसका इंटरव्यू वीडियो भी आने वाला है कुछ दिन में, कैसे ये आलू इतना अच्छी हुई। और इस आलू को देख सकते हैं इसका जो अभी पौधा है काफ़ी भयानक हो चुका है और काफ़ी अच्छी पौधा है। और जो किसान भाइयों की बारिश से आलू की बर्बादी हुई है कुछ दिनों पहले, तो उनके लिए ये वीडियो है, क्योंकि आप टेंशन नहीं लीजिए, फिर से आपका आलू अगर अच्छी से उसमें देख रेख करते हैं तो फिर आपका आलू होने की पूरी संभावना और पूरी उम्मीद जिंदा है, क्योंकि आपके सामने ही दिख रहा है कि ये भी एक वही आलू है जो अभी देख सकते हैं कितना अच्छी इसका लत्ती आप देख सकते हैं और कितना रिकॉर्ड तोड़ आलू है। और इसमें काफ़ी अच्छी खर्च की है किसान भाइयों ने। और इन किसान भाइयों का लाइव इंटरव्यू वीडियो भी आएगा इस चैनल पर कि उन्होंने क्या डाला इस आलू के अंदर कि इसका साइज अच्छा हो पाएगा। और ये जो देख सकते हैं इसका लत्ती, मतलब इसका पौधा इतना भयानक कैसे हो पाया, सारा डिटेल वीडियो आएगा। तो यही जो आलू है किसान भाइयों, आप लोग की टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं। अगर आप लोग के आलू के खेतों में थोड़ा बहुत कोई दिक्कत आती है तो आप ज़्यादा टेंशन और परेशानी में न पड़े, क्योंकि देख सकते हैं आपके सामने ये प्रूफ है कि क्यों। देखिए आप कि यही आलू देखिए कैसा था और कैसा हो गया आज, ये कितना अच्छी आलू है, बिल्कुल अच्छी आलू हो चुकी है। इसमें किसी भी प्रकार की कोई भी प्रकार की दिक्कत वाली बात नहीं है और आज ये किसान बिल्कुल खुश है। और आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो वीडियो अच्छा लगा लगेगा तो लाइक कीजिएगा और भी किसान भाइयों तक शेयर कर दीजिए ताकि किसान भाई जान सके कि क्या स्थिति है अभी आलू का पोजीशन। चैनल पर प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए और भी किसान भाइयों तक शेयर कर दीजिए।